हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम Kck Industries के ipo के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस ipo के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन हो सकता है और आपको इस ipo में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, ये जो कंपनी है ये हाई क्वालिटी कॉम्ड और कार्डेड जो कॉटन यार्न्स होते हैं उसे डिस्ट्रीब्यूट करने का ये कंपनी काम करती है। यानी कि कई और से इन प्रोडक्ट को बाय करके ये कंपनी हायर रेट पे सेल करने का ये कंपनी काम करती है। तो ये जो यार्न से ये कंपनीज के जो यार्न से जो कंपनी सेल करती है वो अपैरल में यूज़ किए जाते हैं, अंडरगारमेंट्स में यूज़ किए जाते हैं, टेरी टॉवेल्स हो गया, डेनिम्स हो गया, मेडिकल के जो फैब्रिक्स होते हैं, जो फर्निशिंग फैब्रिक्स होता है, जो इंडस्ट्रियल फैब्रिक्स होता है, तो इसके अंदर ये सब यूज़ किए जाते हैं। अगर हम कंपनी के प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की अगर हम केमिकल्स के अंदर अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे combed yarn, carded yarn, easy care finishing, softener, pigment printing, printing softener, फिर उसके अलावा अगर हम देखेंगे डी एरेटिंग और उसके अलावा बेसिक केमिकल्स ये कंपनी के पोर्टफोलियो में हमें नजर आते हैं। यानी कि इन प्रोडक्ट्स में ये कंपनी काम करती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे नॉन बासमती और बासमती राइस के लिए कंपनी का एक प्रोसेसिंग प्लांट भी है, जहाँ पे कंपनी ये सब, ये जो राइस वगैरह वो कंपनी बनाती है। और अगर हम देखेंगे तो कंपनी का होलसेलर्स और उसके अलावा जो सेमी होलसेलर्स और रिटेलर्स हैं उसका एक अच्छा नेटवर्क भी कंपनी के पास अवेलेबल है। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इनका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है वो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। जैसे आपने देखा होगा कि इतने ज़्यादा प्रोडक्ट में ये कंपनी अभी डील करती है, तो अगर किसी प्रोडक्ट की डिमांड कम हो जाती है तो दूसरे प्रोडक्ट की डिमांड में वहाँ पे सेटलमेंट हो जाता है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो कंपनी लगातार क्वालिटी प्रोडक्ट के ऊपर ही फोकस करती है और बाकी जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं उनको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है पूरे इंडस्ट्री का। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो क्वालिटी एश्योरेंस है और उसके अलावा जो इनके कस्टमर्स और सप्लायर्स हैं उनके साथ इनके जो रिलेशनशिप्स हैं वो यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो फंक्शनल एफिशिएंसी को लगातार इंप्रूव करने में ये कंपनी फोकस करती है, तो वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी बात हमें यहाँ पे नजर आती है। तो अगर हम यहाँ पे ipo के ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करेंगे, यानी कि जो फंड ipo से कंपनी को मिलने वाला है उसे कंपनी कैसे यूज करने वाली है, तो देखिए यहाँ पे जो वर्किंग कैपिटल के रिक्वायरमेंट है उसे कंपनी फुलफिल करने वाली है। और बाकी अगर हम देखेंगे जो ipo से रिलेटेड जो कंपनी का एक्सपेंसेस होने वाले हैं तो वो भी इसी पैसे से कंपनी यूटिलाइज करने वाली है। तो देखिए लगभग अगर हम देखेंगे तो 2019 में लगभग 40 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी का था, फिर उसके बाद में 51 करोड़ के नंबर पे ये कंपनी का नंबर आ चुका था। फिर उसके बाद अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे हमने 6 महीने के लॉकडाउन देखे थे, तो उसकी वजह से 39 करोड़ का रेवेन्यू ही देखा है हमने, लेकिन उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो अभी नाइन मंथ में 44 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने रिपोर्ट कर लिया है। तो अगर आप देखोगे नाइन मंथ का ये रेवेन्यू अगर हम देखेंगे ऑन एन एवरेज लगभग 15 करोड़ पर क्वार्टर का रेवेन्यू हमें यहाँ पे नजर आ रहा है, तो लगभग 60 करोड़ के लगभग का रेवेन्यू का नंबर कंपनी का पूरे साल का हो सकता है। और वहां पर अगर हम देखेंगे अराउंड 99 लाख का प्रॉफिट कंपनी ने अभी तक रिपोर्ट कर लिया है, यानी कि अराउंड वन करोड़ थर्टी लाख के लगभग पूरे साल का ये नंबर हमें देखने को मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे ट्रेडिंग के अंदर ये कंपनी काम करती है तो वहाँ पे डेफिनेटली ज़्यादा मार्जिन नहीं रहते, हार्डली अगर आप देखोगे एक से डेढ़ परसेंट के मार्जिन से रहते हैं और यहाँ पे ज़्यादा ऑपरेटिंग लेवरेज भी प्ले आउट नहीं होता है। अगर हम कंपनी के प्रमोटर्स की बात करेंगे तो देखिए मिस्टर जगदीश प्रसाद आर्या और उसके अलावा मिस्टर रीना, मिसेस रीना शर्मा ये कंपनी के प्रमोटर्स हमें नजर आते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो 27 जून को ये ipo ओपन होने वाला है, यानी कि अगर आप देखोगे आज 21 तारीख है तो ऑलमोस्ट एक हफ्ते बाद ये ipo ओपन हो जाएगा, 30 तारीख को ये ipo क्लोज हो जाएगा। और अगर हम देखेंगे तो एक शेयर यहाँ पे तीस रुपये पर शेयर पे मिल रहा है और चार हज़ार शेयर्स का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है, यानी कि एक लॉट को अप्लाई करने के लिए एक लाख बीस हज़ार रुपये लगेंगे। लगभग सिर्फ साढ़े चार करोड़ का ये ipo है, जिसमें से दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए की अगर हम बात करेंगे तो रिटेल कोटा के लिए रिजर्व है और दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए यहाँ पे एच एन आई कोटा के लिए रिजर्व्ड है। अगर हम देखेंगे तो ये एनएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म पे ये ipo लिस्ट होने वाला है। तो यहाँ पे अगर हम अलॉटमेंट की बात करेंगे तो पाँच तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं। अगर अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो छः जुलाई को आपको रिफंड मिल जाएगा और अगर आपको अलॉटमेंट मिलता है तो सात जुलाई को आपके Demat Account में शेयर्स आ जाएंगे और आठ तारीख को ये ipo लिस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो एक लॉट को अप्लाई करने के लिए एक लाख बीस हज़ार रुपये आपको लगेंगे और यहाँ पे कोई कट ऑफ प्राइस नहीं है, एक ही प्राइस है उसी पे आपको अप्लाई करना है। अगर आपको एक लॉट से ज़्यादा की एप्लीकेशन अगर आपको लगानी है तो आपको एच एन आई कोटा में एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। तो एट the and आपको यहाँ पे इस ipo में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? तो देखिए सिर्फ साढ़े चार करोड़ का ये ipo, तो हार्डली अगर आप देखोगे चार सौ से पाँच सौ लोग अगर यहाँ पे ipo में अप्लाई करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली मेरे ख्याल से एनएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म पर ये कंपनी लिस्ट हो रही है। आ, हमारी टीम ने पिछले कुछ हंड्रेड SME ipo पे रिसर्च की थी, तो वहाँ पे देखा था कि जो कंपनीज एनएसई के प्लेटफॉर्म पे लिस्ट होती है तो उसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहती है और ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पे थोड़ी मार्केटिंग एनएसई की तरफ से काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली एक अच्छी डिमांड एनएसई का ipo के लिए क्रिएट हो जाती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली मेरे ख्याल से अगर पंद्रह से बीस टाइम अगर ये ipo सब्सक्राइब होता है तो वहाँ पे मुझे लगता है कि लगभग पंद्रह से बीस परसेंटेज के लिस्टिंग गेन आपको वहाँ पे मिल सकते हैं। तो देखिए अगर यहाँ पे अराउंड ट्वेंटी परसेंट का लिस्टिंग गेन अगर आपको देखने को मिलता है तो यहाँ पे एक लॉट पे अराउंड ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का यहाँ पे लिस्टिंग गेन होता है, तो वो एक काफ़ी अच्छा नंबर रहता है। तो मेरे ख्याल से डेफिनेटली आपने इस ipo, ये जब ipo स्टार्ट होता है तो इसका रोज सब्सक्रिप्शन डेटा आपने देखना चाहिए। अगर अच्छा खासा अगर वहाँ पे डिमांड अगर आपको देखने को मिलती है डेफिनेटली आपने अप्लाई करना चाहिए। अगर डिमांड अच्छी नहीं है तो अवॉइड करना ही सही रहेगा। बाकी अगर हम long term point of view से अगर हम बात करेंगे तो अभी अवॉइड करना ही सही रहेगा। जब मार्केट में जो बाकी की जो हज़ार बारह सौ करोड़ की जो कंपनी है स्मॉल कैप में वो अभी एक अच्छे रेट पर अवेलेबल है, तो हमारा फोकस वहाँ पे ज़्यादा होना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Kck Industries के ipo के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.